हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Shankarnath education point पर। दोस्तों, एक बार फिर सुबह सुबह न्यूज़पेपर में खबर आई है सीईटी के लिए, तो पूरी न्यूज़ को देखेंगे दोस्तों। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा दोस्तों। चलिए देखिए, देखते हैं दोस्तों जो खबर आई है। हरियाणा सरकार के ग्रुप डी पदों के लिए सीईटी के लिए करना होगा अभी इंतज़ार। यानी कि दोस्तों जो ये सीईटी होगा पाँच और छः नवंबर को, ये ग्रुप सी पदों के लिए होगा, ना कि ग्रुप डी पदों के लिए। जी हाँ दोस्तों, मैंने कल की वीडियो में भी जब जो इन्फॉर्मेशन आई थी उसमें भी बताया था कि ग्रुप सी के लिए ये टेस्ट होगा, और फिलहाल आज जो है ना न्यूज़पेपर में यह आ भी गया दोस्तों। फिलहाल ग्रुप सी के लिए नवंबर में होगा सीईटी, आयोजन की तैयारियां जारी। हरियाणा सरकार ग्रुप डी पदों के लिए अभी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी नहीं होगा। इसके लिए दोस्तों जो ना उम्मीदवारों को इंतज़ार करना होगा ग्रुप सी पदों के लिए। आगामी पाँच और छः नवंबर को सीईटी होगा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए जो ना सीईटी का आयोजन करवाएगा। प्रदेश सरकार ने ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती के लिए सीईटी जरूरी कर रखा है। ग्रुप सी के लगभग बत्तीस हज़ार पदों की भर्ती के लिए <clears throat> फिलहाल जो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग जो कह चुका है, इनमें लगभग छियासठ सौ पद पुरुष और महिला सिपाही के भी हैं। दैनिक सवेरा को जो जानकारी मिली है दोस्तों, उसके उसमें बताया गया है फिलहाल जो सीईटी है वो ग्रुप सी पदों के लिए होगा। इसके लिए सीईटी आयोजित करने के पीछे दो तीन कारण है। पहला कारण है कि ग्रुप सी के ज़्यादा पद हैं और ये पद प्रशासन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। दूसरा कारण है लगभग दस पॉइंट सतानवे लाख उम्मीदवारों ने ग्रुप सी डी यानी दोनों जो ना दोनों पदों के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा रखा, तो दोनों एग्ज़ाम ज़रूर देंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है इसलिए भी दोनों ने रजिस्ट्रेशन करवा रखा तो पहले सी ग्रुप का जो ना भर्ती ज़रूरी है। जो ग्रुप सी पदों पर चयनित हो जाएगा वह ग्रुप डी पदों के लिए नहीं छोड़ेगा। अगर ग्रुप सी डी पद का पहले भर लिया जाए तो किसी का चयन ग्रुप सी में हो जाए तो वह नौकरी छोड़ देता दोस्तों। जी हाँ, ये पहले भी देखा गया है जब हरियाणा सरकार में दो अठारह हज़ार दो सौ अठारह पदों पर जो भर्ती थी उसमें बहुत सारे बच्चों ने दोस्तों जो है जो ग्रुप डी की नौकरी छोड़कर किसी ने हरियाणा पुलिस एसआई, कोई कांस्टेबल और कोई फिर दोस्तों अलग भर्ती जो एक और थी हरियाणा में ही, उनमें चयनित हो गए थे और पोस्ट जो खाली रह गई थी। और उसके बारे में तो अभी तक दोस्तों जो है ना वेटिंग भी क्लियर बार बार कभी हाई कोर्ट का चक्कर लगाने पड़े बच्चों को, कभी जो स्पोर्ट्स कोटा है उन बच्चों को ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट की वजह से दिक्कत हुई। तो ये जो है ना दोस्तों अब इसीलिए किया गया कि भी पहले सी ग्रुप का करवाया जाएगा ताकि जो ग्रुप सी में नौकरी लगेगा तो वह नौकरी छोड़कर डी ग्रुप में ना जा पाए। तो देखिए यहाँ पर इसीलिए यही बताया गया था कि पहली बार जो है ना हरियाणा ऐसी परीक्षा का आयोजन करवा रहा है अकेले ग्रुप सी के लिए। और उसके बाद दोस्तों एक और हेडलाइन, टीचर्स के लिए सीईटी नहीं होगा। तो ये तो पहले ही बताया भी गया कि जो टीचर्स लाइन है दोस्तों वो सीईटी के अंदर नहीं आएगी, क्योंकि सरकार ने टीचर्स भर्ती के लिए सीईटी नहीं लेने का फैसला कर रखा है, क्योंकि शिक्षकों के लिए एचटेट जरूरी है। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने विधानसभा के मानसून सत्र में घोषणा की थी कि पीजीटी टीजीटी के अठहत्तर सौ अस्सी पदों को भरने के लिए कर्मचारी चयन आयोग का आग्रह भेज दिया है। ये कल भी दोस्तों न्यूज़ आई थी जो छिहत्तर सौ अस्सी कुछ पद थे तो उनको जो ना सीईटी से बाहर रखा गया है और सीईटी से पहले वो भर्ती होगी दोस्तों, ठीक है। मतलब सीईटी के अंदर वो भर्ती नहीं होगी, सीईटी से पहले ये भर्ती ज़रूरी है टीचर्स के लिए। तो दोस्तों ये ही न्यूज़ थी आज ग्रुप जो हरियाणा ग्रुप डी के पदों के लिए जो सीईटी का वो है इंतज़ार अभी उम्मीदवारों को करना पड़ेगा, सीईटी अभी ग्रुप डी पदों के लिए नहीं होगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपका एक एक सब्सक्राइब, एक एक लाइक और शेयर हमें मोटिवेशन करता है आपके लिए सुबह पाँच से रात दस ग्यारह बजे तक दोस्तों वीडियो बनाना और जो है ना आपके सामने नई नई इन्फॉर्मेशन लेकर आना, आना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।